कि सबसे पहली बात तो हमारी एग्जामिनेशन देने की आदत ही छूट गई है दो साल से, क्योंकि हमने कोई एग्जाम नहीं दिया था। तो हम जब कॉपी लिखते रहते हैं तो हमारा टाइम ही पूरा चला जाता है, हमको पता नहीं चलता कि टाइम कैसे कंज्यूम हो जा रहा है। क्योंकि दो साल से बोर्ड एग्जामिनेशन के ना होने से जो हैबिट है उनकी वो छूट गई है, जिसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन में उनको टाइम मैनेजमेंट नहीं मिल पा रहा है। इसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन काउंसिल कमेटीज़ हैं, जहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर से वहाँ पे अच्छे से वेंटिलेटर की सुविधा नहीं है, वहाँ पे अच्छे से हैंड सैनिटाइजर की सुविधा नहीं है, वहाँ पे अच्छे से पानी पीने की सुविधा नहीं है, जिसके चलते लगातार बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION की मांग चलते cbse के क्लास टेन और क्लास ट्वेल्थ और CISCE के क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ जितने भी बच्चे यहाँ पे बोर्ड एग्जामिनेशन दे रहे हैं, दोस्तों मैं आपको बता दूं बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION की लगातार मांग उठते चलते जब गवर्नमेंट की तरफ से कोई भी रिस्पांस नहीं मिला है, तब यहाँ पर जितने भी cbse और CISCE के स्टूडेंट के गार्जियंस हैं उन्होंने धरना प्रदर्शन करना चालू कर दिया है।
नमस्कार दोस्तों, लगातार एग्जामिनेशन के।
आपको इस रिपोर्ट के मुताबिक मैं आपको जानकारी दे दूं, कर्नाटका के स्कूल में कई बच्चे एक साथ पॉजिटिव पाए गए हैं और वहाँ के स्कूल को लॉकअप कर दिया गया है। इसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन के जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनके पेरेंट्स, अभिभावक जो हैं वो ये नहीं चाहते हैं, वो कोई बच्चों के साथ लाइफ के साथ रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और वो इसीलिए चाहते हैं कि बोर्ड एग्जामिनेशन को यथाशीघ्र as soon as possible postpone या CANCEL कर दिया जाए। लेकिन गवर्नमेंट इन सब चीज़ों के बारे में कोई भी नज़र नहीं डाल रही है। यहाँ पे cbse और CISCE इस बारे में कोई नोटिफिकेशन नहीं निकाल रहे हैं, जिसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION को लेकर धरना प्रदर्शन चालू हो गया है और धरना प्रदर्शन में मांग उठ रही है ऑनलाइन एग्जाम और नो एग्जाम। जी हाँ, ऑनलाइन एग्जाम और नो एग्जाम, या तो ऑनलाइन एग्जाम करवा लीजिए या तो एग्जाम मत करवाइए। अगर cbse या CISCE को एग्जामिनेशन करवाने की इतनी ही बहुत ज़रूरी है, इतना ही बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ऑनलाइन एग्जामिनेशन को अटेंड करवा लीजिए, बट एग्जामिनेशन को CANCEL कर दीजिए या तो पोस्टपोन कर दीजिए। क्योंकि दोस्तों जिस तरह से कोविड के ग्राफ में बढ़ोतरी देखी जा रही है, लगातार कई जगह पे नए नए कोरोना संक्रमित निकल रहे हैं, जिनमें कई सारे बच्चे भी इन्फेक्टेड हो रहे हैं। साथ ही साथ जो गर्मी का टेम्परेचर है, जो हीटवेव है, वो 45 डिग्री सेल्सियस के आसपास जाके पहुंच रहा है, जिससे बच्चे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। हाल ही में एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार CBSE क्लास टेन के एक स्टूडेंट से पूछा गया कि आपको board exam देने में क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है। उसने बताया कि सबसे पहली बात तो हमारी एग्जामिनेशन देने की आदत ही छूट गई है दो साल से, क्योंकि हमने कोई एग्जाम नहीं दिया था। तो हम जब कॉपी लिखते रहते हैं तो हमारा टाइम ही पूरा चला जाता है, हमको पता नहीं चलता कि टाइम कैसे कंज्यूम हो जा रहा है। क्योंकि दो साल से बोर्ड एग्जामिनेशन के ना होने से जो हैबिट है उनकी वो छूट गई है, जिसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन में उनको टाइम मैनेजमेंट नहीं मिल पा रहा है। इसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन काउंसिल कमेटीज़ हैं, जहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर से वहाँ पे अच्छे से वेंटिलेटर की सुविधा नहीं है, वहाँ पे अच्छे से हैंड सैनिटाइजर की सुविधा नहीं है, वहाँ पे अच्छे से पानी पीने की सुविधा नहीं है, जिसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन के जितने भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो क्लास टेंथ या क्लास ट्वेल्थ के हों, चाहे वो CISCE के क्लास टेंथ ट्वेल्थ के हों, दोस्तों उन्हें इन्फेक्टेड होने का खतरा का जो रिस्क है, जो चांसेस हैं, वो कई परसेंट बढ़ जाते हैं। जिसके चलते बोर्ड एग्जामिनेशन काउंसिल कमेटीज़ के जितने भी पेरेंट्स हैं वो बोर्ड एग्जामिनेशन को CANCEL करने पर जोर शोर से मांग करें और जोर शोर से बोर्ड एग्जामिनेशन के पोस्टपोन होने तक का भी। दोस्तों बच्चों ने क्या नहीं किया, बच्चों ने लगातार ट्विटर पे मांग उठाई, ट्विटर पर ट्रेंड चलाया, hashtag cancel our semester to board examination.
बच्चों ने यहाँ तक कि मिनिस्टर्स और जितने भी एम पी एम एल ए हैं उनसे रिक्वेस्ट की कि हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन को CANCEL करवा दीजिए। यहाँ पे CISCE और cbse को टैग करके बच्चों ने भी मार्च निकाला कि बोर्ड एग्जामिनेशन को CANCEL कर दीजिए अभी के लिए, या तो ऑनलाइन मोड में करवा लीजिए। यानी कि बच्चे ये भी कह रहे हैं कि या तो CANCEL कर दीजिए और CANCEL ना भी करें तो ऑनलाइन मोड में शिफ्ट कर दीजिए, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं, हम एग्जामिनेशन जरूर देंगे। लेकिन यहाँ पे काउंसिल जितनी भी हैं, बोर्ड हो चाहे वो दोस्तों, चाहे वो cbse हो चाहे वो CISCE हो, वो इस बारे में कोई फैसला लेने को तैयार नहीं है। वो कॉन्टिन्यूसली बोर्ड एग्जामिनेशन को कंडक्ट करा रहा है। यहाँ पे सी एस, CISCE का तो एकदम से कुछ बात ही नहीं किया जा सकता, क्योंकि वो तो एकदम से टेंशन फ्री ही हो गया है अपने बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्शन को लेके। पर यहाँ पे cbse ने थोड़ा चिंता जताई है, वो लगातार बोर्ड एग्जामिनेशन CANCELLATION के चलते लगातार जहाँ पे बोर्ड एग्जाम सेंटर्स हैं वहाँ पे लगातार कोविड वेंटिलेटर मशीन, सैनिटाइजर्स और पानी की व्यवस्था के चलते बार बार नोटिफिकेशन रिलीज कर रहा है CBSE, central board of secondary education. लेकिन CISCE यहाँ पे तो पूरी तरह से एकदम टेंशन फ्री होकर बैठा है, ऐसा लग रहा है कि कोविड के उससे दूर दूर तक कोई वास्ता ही ना हो। वो बोर्ड एग्जामिनेशन को वैसे ही कन्वर्ट करा रहा है, कंडक्ट करा रहा है वैसे ही, और वैसे ही धूप में बोर्ड एग्जामिनेशन बच्चे अटेंड करने ऑफलाइन मोड में जा रहे हैं, जिसके चलते कर्नाटका कई शहरों में बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION को लेकर जितने भी पेरेंट्स हैं उन्होंने धरने प्रदर्शन चालू कर दिया है और लगातार बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION की मांग करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। कह रहे हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में CANCEL कर दीजिए या तो एग्जामिनेशन को लीजिए ही मत, या तो ऑनलाइन मोड में कन्वर्ट करा ली-, करा लीजिए, क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन की कंडक्शन जिस तरह से चल रहे हैं दोस्तों, उसको देखते हुए ये तो ज़रूर आंकड़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले टाइम में बहुत बड़ा कोरोना विस्फोट होगा, जिसके चलते कई सारे बच्चों की जान तक जा सकती है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं, cbse के क्लास टेन और क्लास ट्वेल्थ के एक छात्र दोस्तों, उन्होंने सुसाइड कर ली है बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION के न चलते। अब उन्होंने बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION की बहुत मांग की, क्योंकि कोविड के साथ खतरा था, प्लस उनकी तैयारी भी उस लेवल की नहीं थी, जिसके चलते वो लोग बोल रहे थे कि हमको थोड़ा समय मिल जाए तो बोर्ड एग्जामिनेशन को ऑनलाइन मोड में कन्वर्ट करा लीजिए, जिसके चलते हमको थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिल सकता है, क्योंकि वो एमसीक्यू बेस्ड रहेगा। लेकिन अगर बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्ट होते हैं, उसने ये कहा था कि अगर बोर्ड एग्जामिनेशन कंडक्ट होते हैं तो बच्चों को काफ़ी ज़्यादा परेशानी होगी बच्चों को, और वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। लेकिन ऐसा ही हुआ, बोर्ड एग्जामिनेशन को CANCEL ना करके बोर्ड एग्जामिनेशन को कंडक्ट करा दिया, जिसके चलते कई सारे बच्चों में प्रॉब्लम देखने को मिली है और वो दो तीन दो लोग सुसाइड कर लिए हैं। अब यहाँ पे दिल्ली, गाजियाबाद, नोएडा साइड कई सारे स्कूलों में जैसे कि कोरोना विस्फोट हुआ, उसके चलते उन स्कूलों को सीलअप कर दिया गया है और जो सेंटर्स चेंज हुए हैं दोस्तों, उस सेंटर्स में एग्जामिनेशन को कन्वर्ट कराया जा रहा है। आई एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार जिसमें बताया गया है कि लास्ट 72 ईयर्स में इस तरह की गर्मी, इस तरह के हीटवेव नहीं पड़ी है, जिसके चलते दिल्ली सरकार ने ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया है। अब यहाँ पे 2022 के सेमेस्टर टू के बोर्ड एग्जामिनेशन और टर्म टू के बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION की मांगों को तेज करते हुए जितने भी अभिभावक हैं वो दोस्तों धरना प्रदर्शन चालू कर दिए हैं। अब इस पे गवर्नमेंट या बोर्ड काउंसिल कमेटी किन बातों पर फैसला लेता है वो तो जब कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमको C B S E dot O R G और C I S C dot O R G से प्राप्त होगी तभी हम इस बारे में कोई जानकारी आपको प्रोवाइड कर पाएंगे। यहाँ पर जितने भी मेरे बच्चे हैं जिन लोगों को एग्जामिनेशन चल रहा है, मैं उनसे जरूर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोगों को आपके एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप लोगों को किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर सकते हैं ताकि जैसे कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमको प्राप्त होती है आप लोगों तक दोस्तों वीडियो बना के हम पहुंचा दें। और अगर किसी प्रकार से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है बोर्ड एग्जामिनेशन से रिलेटेड, CANCELLATION से रिलेटेड, तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको हमारे सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन बटन दिख रहा होगा। अगर आप क्लास टेन के हैं या क्लास ट्वेल्थ के हैं तो आप हमको ज्वाइन कर लेंगे तो आपको हमारे टीचर्स के एक्सपर्ट्स का नंबर मिल जाएगा। आप उनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं, व्हाट्सएप पर चैट कर सकते हैं और डायरेक्ट दोस्तों वहाँ पर बात करके अपनी प्रॉब्लम को सोल्यूशन पा सकते हैं। तो अगर आपको कोई बहुत संगीन प्रॉब्लम, बहुत ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम है आपके बोर्ड एग्जामिनेशन से रिलेटेड, तो आप लोग हमको ज्वाइन करके अपने क्वेश्चन का आंसर जान सकते हैं। और हम चाहते हैं दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुंचे और जानकारी प्राप्त हो कि बोर्ड एग्जामिनेशन के CANCELLATION को चलते किन किन बातों तक PARENTS पहुंच गए हैं और गार्जियन किन किन बातों की मांग कर रहे हैं। I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो के माध्यम से थोड़ी बहुत जानकारी मिल गई होगी आपके बोर्ड एग्जामिनेशन से रिगार्डिंग। जैसे कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमको प्राप्त होती है cbse से, CISCE से या किसी भी स्टेट बोर्ड से।